कांग्रेस नेता सोनिया गांधी ने इंडिया गठबंधन की संयुक्त रैली को संबोधित किया। सोनिया गांधी के साथ मंच पर सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव, कांग्रेस नेता राहुल गांधी समेत कई लोग मौजूद रहे। भाषण के दौरान सोनिया गांधी ने भाजपा और मोदी सरकार पर जमकर बरसी और अपना संदेश रायबरेली की जनता को दिया और साथ ही कहा कि मैं अपने बेटे को आपको सौंपने आई हूं। I T I मैदान में गठबंधन की सेवा संकल्प सभा में कांग्रेस और सपा ने मिलकर ताकत दिखाई। महंगाई से लेकर इलेक्टोरल बॉन्ड तक के मुद्दों पर भाजपा पर निशाना साधा। जनसभा को संबोधित करते हुए प्रियंका गांधी ने कहा कि पूरा देश देख रहा है, ये समाजवादी और कांग्रेस के कार्यकर्ता एक सैलाब बन गए हैं। पूरे देश को दिखाया है कि पूरे दिल से आप लगे हैं, परिश्रम किया है। ये रायबरेली का क्षेत्र है, मेरे परिवार का रायबरेली से गहरा रिश्ता रहा है। इस रिश्ते को अटूट बनाने के लिए राहुल गांधी मैदान में हैं। दस साल से गरीब, किसान, मजदूर, महिलाएं परेशान हैं। जन जन की पुकार थी कि आपकी सुनवाई हो, लेकिन नरेंद्र मोदी की सरकार में कोई सुनवाई नहीं हुई। आज इस देश में आंधी उठी है कि सत्ता से तानाशाही सरकार को हटाया जाए। रायबरेली की जनता ने सौ साल पहले आवाज़ उठाई थी, एक बार फिर रायबरेली देश को सत्ता परिवर्तन के लिए आवाज़ दे रहा है। सभा को संबोधित करते हुए अखिलेश यादव ने कहा, उन पर बड़ी संख्या में सभी पदाधिकारी दिखाई दे रहे हैं। जहां मैं चला हूं लगातार सड़कों पर सैलाब दिखाई दे रहा है, पंडाल के बीच लोग दिखाई दे रहे हैं। ये जन सैलाब फैसला कर रहा है कि राहुल गांधी न केवल जीतेंगे बल्कि रिकॉर्ड तोड़ जीतेंगे। रायबरेली की यही राय है कि भाजपा यहां से जाए। देश के एक नेता हैं जो हर जगह अपना झूठ का रिश्ता निकाल लेते हैं, वो भी देख लें और सुन लें कि राहुल का सच्चा रिश्ता रायबरेली से है। अखिलेश यादव ने मंच से महंगाई का मुद्दा भी उठाया और जनता से सवाल किया कि दस साल पहले मोटरसाइकिल की क्या कीमत थी, अब कितनी है। बिजली महंगी कर दी गई, कोई सुविधा नहीं है। भाजपा के लोगों ने आपके साथ धोखा किया है, बल्कि किसानों की बोरी से भी चोरी की है। नैनो यूरिया को बिकवाने के लिए नया फॉर्मूला निकाला है। ये सुनने में आ रहा है जिसने नैनो यूरिया बनाई वो भारत छोड़कर चला गया। इंडिया गठबंधन गरीबों के लिए फैसला लेगा।